हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज समीकरण हल करना सीखेंगे कि समीकरण को कैसे हल किया जाता है। तो फ्रेंड्स, ये आपके सामने फर्स्ट क्वेश्चन है कि two x plus y equal to तीन, two x minus y equal to one, ये क्वेश्चन है। फ्रेंड्स, इसमें आपको दो क्वेश्चन लेंगे। ये तो आपका फर्स्ट क्वेश्चन था। आपका सेकंड क्वेश्चन रहेगा कि x plus y equal to seven और अगर तीन x minus two y equal to eleven, ये दो क्वेश्चन को यहाँ पे हल करेंगे, जिससे आपका टोटल बेसिक कंसेप्ट जो होता है यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। फ्रेंड्स, आज के बाद आप समीकरण हल करने में किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं होगी। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे इस समीकरण को आप ध्यानपूर्वक देखें कि two x plus y equal to three और अगला है कि two x minus y equal to one. तो फ्रेंड्स, जब भी समीकरण आपको हल करना होगा, इसमें से कोई एक जो चर पद होता है, जैसे यहाँ पे टू एक्स है, यहाँ पे वाई एक पद है, टू एक्स है माइनस वाई, इसमें से कोई एक चर पद आपका क्या होना चाहिए फ्रेंड्स, बराबर अर्थात इक्वल होना चाहिए, यानी कि इसमें जो मान होता है बराबर होना चाहिए। जब मान बराबर होगा फ्रेंड्स तो इसको डायरेक्ट यहाँ पे क्या लिखेंगे कि यहाँ पे लिख लेंगे कि यहाँ समीकरण को क्या लिखेंगे कि घटाने पर, क्या लिखेंगे कि घटाने पर। जब घटाने पर फ्रेंड्स लिखेंगे तो जब भी होता है नीचे का चिन्ह आपस में बदल देंगे, यानी धन है तो ऋण कर देंगे, ऋण है तो धन करेंगे, या धन है तो ऋण करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए फ्रेंड्स क्या होगा कि इसको हल कीजिए। देखिए प्लस टू एक्स है माइनस टू एक्स है, तो ये जीरो हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। यहाँ प्लस वाई है, यहाँ प्लस वाई, तो कितना है टू वाई हो जाएगा बराबर तीन में से एक जाएगा कितना होगा दो होगा। ठीक है, यहाँ पे वाई लिखिए, यहाँ टू वाई है तो टू को पक्षांतर कर देंगे, दो को पक्षांतर करें दो गुणा में है तो यहाँ पे भाग हो जाएगा, यानी कि वाई इक्वल टू जब दो का दो में देंगे तो कितना हो जाएगा फ्रेंड्स एक होगा। तो देखिए फ्रेंड्स ये तो आपका मान प्राप्त हो जाएगा कि वाई इक्वल टू वन है। फ्रेंड्स चलिए इस y का मान किसी समीकरण में रख देते हैं। इस y का मान चाहे समीकरण एक या समीकरण दो किसी में आप रख सकते हैं। तो चलिए रखते हैं, और रखने से पहले यहाँ लिखेंगे क्या कि समीकरण किसी में रख लीजिएगा, समीकरण एक में y equal to one रखने पर जब रखेंगे फ्रेंड्स तो कितना होगा, आप इसी में मान रखिए फ्रेंड्स। देखिए y की जगह यहाँ टू एक्स है तो टू एक्स रहने दीजिए, प्लस y की जगह कितना रखना है वन बराबर तीन। देखिए टू एक्स, अब क्या करेंगे फ्रेंड्स इसको अब क्या करेंगे इस साइड पक्षांतर करेंगे, तो तीन है तो तीन रहने दीजिए, प्लस वन है जब पक्षांतर करते हैं इस साइड तो चिन्ह बदल जाता है, प्लस है तो इधर आके माइनस हो जाएगा। देखिए यहाँ पर टू एक्स है, तीन में से एक जगह कितना होगा फ्रेंड्स, दो होगा। यहाँ यक्स गुणा में है, पक्षांतर कर देंगे दो को, तो दो बटा के दो बराबर कितना आ जाएगा, दो से दो कटेगा बराबर एक, तो यक्स का मान भी कितना आ जाएगा फ्रेंड्स, एक। तो फ्रेंड्स आपका आंसर क्या है, आपका आंसर हो जाएगा, यहाँ पे लिख लेते हैं कि यक्स बराबर कितना आया, एक आया है, और वाई बराबर भी एक आया है। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से समीकरण को हल करते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन को करते हैं आपका। ये अगला क्वेश्चन है कि x plus y equal to seven, three x minus two y equal to eleven समीकरण दो है। अब इसको थोड़ा ध्यान से देखिए, देखिए x plus y equal to seven है, तीन x minus two y equal to eleven, इसमें कोई चर पद बराबर है तो बोलेंगे आप कि नहीं, कोई भी नहीं बराबर है। तो इसमें चाहे यक्स का चाहे वाई का किसी एक पद का मान बराबर होना चाहिए। कैसे बराबर करेंगे, देखिए समीकरण दो में यहाँ पे लिखा है तीन एक्स, लेकिन यहाँ पे यदि तीन एक्स रहता तो ये बराबर हो जाता। तो यहाँ पे तीन एक्स करने के लिए क्या करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे तीन एक्स करने के लिए इसमें तीन से गुणा करेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे कि समीकरण एक गुणे तीन, यानी एक गुणे तीन का मतलब होगा तीन का समीकरण एक में गुणा करेंगे। चलिए हमें तीन का एक्स में करेंगे तो कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, तीन एक्स, तीन का वाई में करेंगे तो तीन वाई, और तीन का सात में करेंगे तीन सात इक्कीस हो जाएगा। और जो यहाँ पे इसको उतार लीजिए समीकरण दो को, देखिए ये समीकरण एक था आपका, यहाँ पे उतार लीजिए तीन एक्स माइनस टू वाई बराबर इलेवन। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका क्या हो गया, ये समीकरण दो था आपका, यहाँ पे देखिए कि ये आपका एक पद बराबर हो गया, तो यहाँ पे लिखें क्या, घटाने पर, क्या लिखेंगे फ्रेंड्स, घटाने पर। जब घटाने पर लिखेंगे तो नीचे का चिन्ह बदल जाता है फ्रेंड्स, तो यहाँ प्लस है तो माइनस होगा, या माइनस है तो प्लस होगा, ये माइनस हो जाएगा। देखिए अब तीन में से तीन जाएगा जीरो, जब जीरो आता है तो काट देते हैं, तीन वाई और टू वाई यानी धन धन हो गया तो आपस में क्या करेंगे, जब धन धन हो जाए जोड़ते हैं, तीन दो पाँच, पाँच वाई हो जाएगा बराबर। अब इक्कीस में से ग्यारह घटा दीजिए कितना हो जाएगा, ये आपका दस हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे गुणा में है तो वाई का मान ज्ञात करेंगे तो पाँच को पक्षांतर करेंगे, पाँच को पक्षांतर करेंगे तो हर में आएगा। देखिए पाँच के पाँच, पाँच दूना के दस, वाई का मान कितना होगा फ्रेंड्स, वाई का मान आपका आया दो। अब इस वाई का मान समीकरण एक चाहे समीकरण दो अपने इच्छा अनुसार किसी भी समीकरण में रख सकते हैं। तो हम क्या करेंगे कि इस y का मान समीकरण नंबर दो समीकरण नंबर एक में रखेंगे, जिससे सिंपल तरीके से हल हो जाए। तो चलिए फ्रेंड्स इसको रखते हैं। चलिए यहाँ पे लिखते हैं कि y equal to दो समीकरण एक में रखने पर।
चलिए रखते हैं। तो समीकरण एक है क्या, पहले इसको लिख लेते हैं। X plus y equal to आपका समीकरण एक है। ये समीकरण नंबर क्या है, एक है। इसी में y बराबर दो रखना है, तो यक्स y की जगह पर कितना रखना है, दो रख लीजिए, बराबर सात। अब इस दो को क्या करेंगे फ्रेंड्स, इस साइड पक्षांतर करेंगे। तो देखिए यक्स है, सात अपने जगह पे है, जब दो को पक्षांतर करें तो प्लस चिन्ह बदल जाता है, माइनस हो जाएगा। तो यक्स बराबर कितना हो जाएगा, सात में से दो जाएगा पाँच। तो फ्रेंड्स आपका आंसर क्या निकल के आया, तो यहाँ पे आंसर लिखेंगे कि यक्स का मान आ गया कितना, पाँच, और y का मान फ्रेंड्स अभी निकाले थे कि y बराबर दो। तो फ्रेंड्स यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर होगा। तो फ्रेंड्स जब भी समीकरण आपको हल करना हो तो इसी प्रकार से आप हल करेंगे और बहुत सिंपल तरीका से हल करेंगे। तो फ्रेंड्स आपको किसी भी प्रकार का किसी भी क्वेश्चन में डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखा करें, उसका आंसर आपको हम कमेंट बॉक्स में ज़रूर देंगे। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।